हेलो दोस्तों, नमस्ते, welcome back to Playmaker. भाई आज एक ऐसी कहानी मैं सुनाने वाला हूँ, एक ऐसा ट्रांसफ़र होने वाला है भाई कि आपको सीरियसली ये सोचने पे मजबूर करेगा कि भाई हम लोग राइट टैलेंट को टैप इन क्यों नहीं कर रहे हैं। क्योंकि हम लोग बार बार एक ही सवाल पूछते हैं भाई कि सुनील छेत्री सर के बाद कौन आएगा, and we have lots of names, but एक ऐसा पोटेंशियल स्ट्राइकर नहीं है जो आपके दिमाग में स्ट्राइक करेगा। But there is one guy who is going to take a transfer to Chennaiyin FC next season. I know Chennaiyin FC के अपने खुद के प्रॉब्लम्स बहुत चल रहे हैं, but they have you know roped in the right kind of striker for themselves भाई, इरफान यादवाड। भाई इसका नाम अभी आजकल आपने सुना होगा, बहुत ज़्यादा सुर्खियों में है। इसका नाम सुर्खियों में क्यों है? क्योंकि ये एक बहुत प्रोलिफिक स्ट्राइकर है एंड ऊपर से भाई is a proper number nine poacher, ठीक है। ये नंबर नाइन पॉचर क्या होता है और एक प्रोलिफिक स्ट्राइकर क्या होता है, मैं इसको वीडियो में बताऊंगा आपको। वीडियो को अंत तक देखना। इसकी जो स्टोरी है भाई बहुत ही इंस्पिरेशनल है। जो छोटे बच्चे वीडियो देख रहे हैं या फिर एस्पायरिंग फुटबॉलर्स ये वीडियो देख रहे हैं भाई, जरूर अंत तक देखना, because this story will really help you and get you inspired. तो यहाँ पे भाई इरफान की जो स्टोरी है कुछ ऐसी है, बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से वो बिलोंग करते हैं। उनके फादर जो है एक कारपेंटर है, उनकी मॉम जो है एक होम मेकर है। And Irfan Yadwad was a defender, let me tell you that. And suddenly वो स्ट्राइकर चेंज हो गए एंड अपने लिए अपना नाम बना रहे थे भाई लोकल लीग्स में, बहुत ज़्यादा लोकल लीग्स खेले थे। And his name was rising in the क्या बोलते हैं, एक लिस्ट जो होती है ना, एक प्रॉमिसिंग प्लेयर्स की लिस्ट होती है, उसमें इनका नाम बहुत आगे आ रहा था। एंड सडनली उसके बाद भाई स्पोर्टिंग क्लब डे गोवा के जो मैनेजर है उन्होंने देखा उसको एंड उसका टैलेंट पहचाना एंड उनके टीम में उन्होंने साइन किया, उन्होंने उनके लिए खेला। उसके बाद पंजिम फुटबॉलर्स के डेवलपमेंट स्क्वाड में खेला, फिर उसके बाद गोवा पुलिस क्लब के स्क्वाड में भी इन्होंने खेला भाई। And Irfan was one of the promising players in the next batch of you know Goa. And suddenly भाई तभी सडनली क्या होता है, उनको इंजरी हो जाती है एंड जो उनके साथ में बैचमेट थे भाई उनको एफसी गोवा साइन अप कर लेती है। Not only FC Goa भाई, और भी दूसरे जो क्लब्स है जैसे आई लीग के क्लब्स और उसके बाद में जो आईएसएल के क्लब्स थे वो प्लेयर्स ले रहे थे, ए, मतलब जो इनके बैचमेट थे उनको, बट इनको कोई नहीं ले रहा था because he was very injured. And उसके बाद में जो उनके कजिन्स थे भाई, उनकी जो फैमिली थी, उनकी जो रिलेटिव्स थे, क्योंकि इनके पास बहुत पैसे कम थे, he comes from a humble background जैसे मैंने बताया, तो यहाँ पे इनके जो रिलेटिव्स हैं और उनकी जो फ्रेंड्स एंड फैमिली है उनको हेल्प करती है भाई। एंड you know जो उनको सर्जरी करने की होती है, जो इंजरी हुई है तो उसकी सर्जरी करवाते हैं। Then he gets into the rehabilitation centre. उसके बाद में भाई ही, ही अगेन you know उसके बाद वो डिजायर था that he will come back on the pitch and perform the same way. वो आगे जाके फिर से खेलने का स्टार्ट किए because he knows उसकी जो बैकग्राउंड थी बहुत ही you know poor background थी एंड ऊपर से he wanted to do something for his family. तो यहाँ पे भाई he took his first step towards you know a trial that was in Bengaluru United, FC Bengaluru United. आपको पता होगा भाई बीडीएफए के फर्स्ट डिवीजन में ये क्लब खेलती है। एंड भाई ऊपर से उन्होंने वो ट्रायल में बहुत ही बड़े या फ्लाइंग कलर से पास हुए and suddenly he was playing for the first team of FC Bengaluru United. भाई जैसे ही वो साइन करते हैं, जैसे ही वो फर्स्ट टीम के लिए खेलना स्टार्ट करते हैं, उनका सडनली नो स्टार प्लेयर बन जाते हैं। छह मैच में नाइन गोल मारते हैं भाई, इतनी प्रोलिफिक स्ट्राइकिंग रेट है उनके ऊपर से भाई आप सबको पता है। आई लीग के क्लब्स हो या आईएसएल के क्लब्स हो भाई नंबर नाइन पोजीशन में भाई फॉरेनर स्ट्राइकर्स खिलाते हैं। बट सडनली इरफान यादव के इंक्लूजन ने ये सब कुछ चेंज कर दिया भाई बिकॉज़ बंदा इतना ज़बरदस्त नंबर नाइन है ऊपर से भाई बहुत ही प्रोलिफिक है। तो यहाँ पे उसका नाम बहुत ही ज़्यादा छाने लगा था भाई। Kerala Blaster was in you know in search of a striker वो उनके पीछे थे। North East United was linked with Irfan Yadwad and Chennaiyin FC भी यहाँ पे भाई इरफान यादवाड के साथ में लिंक हुई थी। एंड राइट नाउ न्यूज़ ऐसी आ रही कि भाई चेन्नई एफसी ने इरफान यादवाड को रोप कर लिया है। तो भाई यहाँ पे इतना ज़्यादा नाम क्यों हो रहा है सडनली जैसे मैंने बताया छह मैच में नाइन गोल मारा टोटल इलेवन मैचेस खेले ये साल उन्होंने थर्टीन गोल्स मारे वन थ्री गोल्स मारे यहाँ पे। जिसे उनको बताया जाता है भाई इवन द एफ़ का कोच बताया भाई he is a very good poacher he is a proper out and out number nine ये तो मतलब क्यों ऐसा बोला जा रहा है उनको? क्योंकि वो स्पेशलाइज्ड है in scoring goals and tracking the right positions and ऊपर से भाई बोलते हैं ना कि यार एक इंस्टिंक्ट है उनमें, एक प्रेडिटर इंस्टिंक्ट है, वो सडनली बॉक्स में घुस जाते हैं। एट द राइट मोमेंट जब बॉल डिलीवर होने वाला रहता है तो ही नोस एग्जैक्टली कि भाई कभी बाउंस करना है ऑन द लूज बॉल्स कभी रिबाउंड्स पे शॉट्स लेने हैं और कितने चांसेस उनको क्रिएट करने, खुद भी चांसेस वो क्रिएट करते हैं भाई। तो उनकी जो पोजिशनिंग है मूवमेंट है एंड ऊपर से भाई जो फिनिशिंग एबिलिटी है वो बहुत ही बढ़िया है। तो भाई आपको तो पता है इंडिया में भाई एक फिनिशर की कमी है एंड हो सकता है यहाँ पे इरफान यादव को अगर प्रॉपर चांसेस दिए जाए then he can be one of the best strikers in India. तो भाई it's not only me saying this is the all the coaches saying जिसने इरफान यादव को कोच किया है। एंड ऊपर से भाई अगर आप देखोगे प्रोफाइल एक नंबर नाइन की बाईचुंग भुटिया सर के बाद सुनील छेत्री सर ही ऐसे थे भाई। And seriously we want someone a successor of Sunil Chhetri sir. तो यहाँ पे भाई इरफान यादव का नाम बहुत ज़्यादा आ रहा है। I know there are many potential candidates but Irfan Yadwad is looking more promising than any other. तो आपके क्या राय है भाई, इतनी इंस्पिरेशनल जर्नी थी बंदे की, तो आपकी क्या राय है भाई, क्या ये बंदा सीरियसली आगे जाके स्टार बनने वाला है? What do you think about this player? Surely मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता देना भाई। और भी ऐसे स्टोरीज के लिए, ऐसे वीडियोस के लिए, ऐसे प्रोस्पेक्ट्स के ऊपर बातों के लिए don't forget to follow and subscribe Playmaker. Check out my Instagram, check out my uh, Twitter, the link is in the description. Until next time, Jai Hind और जय भारत।